बाउजन समाज की हर ख़बर पाने के लिए सब्सक्राइब करें अमबेटगाट पीपोल्स वोईस और पेल आइकन दबाए अमबेटगाट पीपोल्स वोईस बड़ा मामला सामने आ रहे राजस्तान के अलवर से जहांपर बाबा साहिब डोक्टर भीम राओ अमबेटगाट जी की मूर्ति लगाने का विवाद इतना तुल पकड़ा कि मूर्ति लगाने वाले व्यक्ति को पुलिश ने उठाकर जेल मे पूरा मामला आपको बताएंगे अलवर की राजकी एकला महविद्याली की गटणा है राजकी एकला महविद्याली सोरी कोलेज है उसके अंदर यहां पर चातरसंग के अद्यक्ष सुंदीब डिग्वाल और वो बाबा साब बिटकरजी की मूर्ति लगवाना चाहते हैं पाकिर के अंदर संदीप डिग्वाल ने लोगडाउन काल को देखा और इसमय वो चातरसं का उध्डगाटन भी नहीं करवा पाए यानि कारेगरम भी कोई नहीं करवा सकते थे लगाता लोगडाउन बढ़ रहाता और जैसे तेशिकर करके संदीप डिग्वाल का अब जो कार रात्री के बीच अपने सातियों के साथ कोलेज परिसर पहूंचे और वहाँ पर पहले से बनी वोई जाली जहां सरकारी कोई काम रखा हुआ था उसको वहां से साइड में हटा कर बाबा साब बैटकर जी की मूर्ती रात में ही चोके दारों को खबाँ से अटा कर और उन को ड्रा धंगा कर वहाँ पर मूरती इस्तापित कर दी ऐसा परसासन का कहना संदीब डीगवाल का भी यह कहना है कि परसासन की तरफ से उनको मूर्ति लगाने का जो है मोका नहीं मिलाता इस वज़े से उनको रात में मूर्ति लगाने पड़ी 10 तारी 11 तारी की मद्दे रातरी के अंदर यह गट्टा करा वुआ 12 तारी को यह अकभार में छपे और उसके परिमेंसन है वो आसानी से दिलुवा सकती ती कॉलेज से भी दिलुआ सकती ती लेकिन इस तरीके से आपको बता धें कि इस तरीके से जो मूर्ति इस्ता पी नहीं होते हैं बाकी आप अपना statement इस मामले में दे सकते हैं आपको बताते कि जहांपे राजस्तान के ये पूरा मामला अलवर का वहाँ से टिका राम जूली जो S.C. समाचे हैं और खुद मंत्री भी एकर वो चाहते तो साइध पर्मिसन इस मामले में आसानी से मिल सकती थी बाकि इस मामले में जो संदीब डिगवाल और इस्तानी जिला पर्शासन ही बता सकता है लेकिन कुल मिला कर हम देखने की कोशिश करें तो क्या इस परकार से लगाएगी मूर्ती का सम्मान उस तरीके से होगा क्या ये मूर्ती यतावत यहां पर लगी रैप आएगी यानि इन तमाम चीजों को भी आगे देखना बहुत दिल्चस्ट होगा मिलेंगे इस नए वीडियो और नए अपड़ों के साथ अब तक आप से लेते विदा लाइक कीजिए कमेंट कीजिए उनक शेयर करना बिल्कूर ना भूले अगर आपको वीडियो पसंद है